पाँच किलो राशन पे इतना गुमान भला इतना गुमान। पाँच कुंटल साढ़ चर जनता परेशान योगी बाबा।
ये देखो, ये भैया अजीत लाल निरहू की बिटिया हैं। ये बताओ पापा कब से गाना गाते हैं, बताओ पता?
पढ़ाई छोड़न एके भतीज रहन नहीं लेके अपन बिरहा कजरी सिखा देन। अब तो ई फेमस हो गए पाँच किलो राशन पर फेमस हो गए अपन जोन बा।
हम्म हम्म हम्म। नमस्कार, स्वागत है आपका dehati creator पे। मैं मुकेश यादव। आज हम एक ऐतिहासिक ज़िला jaunpur के madiyahun से कुछ दूरी पर यह गांव पड़ता है पलटूपुर। ये पलटूपुर इसलिए ज़्यादा फेमस हुआ कि यहाँ से एक अजीत लाल यादव urf nirahu, जो चुनाव के पहले एक गाना गाकर फेमस हुए थे, जिसको हमें लगता है कि सारे यूपी के लोग शायद सुने होंगे उस गाने को। उनके गाने की बोल थी कि पाँच किलो राशन पे इतना गुमान, ऐसा कुछ था। और आगे कुछ और लाइनें थी जिसको, जिस गाने को लेकर वो पूरी तरह से फेमस हो गए थे, पॉपुलर हो गए थे। बहुत सारे मीडिया कर्मी के भाई लोग यहाँ पे आए हुए थे, उनसे मिले थे, उन, उनसे कई सारी बातें किए थे और उसी उम्मीद पर आज हम उनसे मिलने के लिए यहाँ पर आए थे कि उनकी स्थिति देखने के लिए, क्योंकि अब अब वो लग चुके हैं पूरी तरह से सोशल मीडिया पर और उनको गाने का भी शौक़ है। और इनकी माता जी यहाँ पे बैठी हैं, उनकी बीबी हैं, वाइफ उनकी, उनसे भी हम बात करेंगे। बाकी उनके घर की स्थिति हम आपको दिखा देते हैं कि घर की स्थिति तो बहरहाल बहुत बेहतर नहीं है, आप देख सकते हैं। ajitlal yadav urf nirahu का घर है ये, देखिए ये घर है, मड़ई है पूरी तरीके से यहाँ पे। और चलिए हम अभी बात करेंगे इनके परिवार से भी, सारी चीज़ें देख लीजिए, यही सब है। ये madiyahun के आसपास तकरीबन हमें लगता है सात आठ किलोमीटर दूर होगा madiyahun से ये उनका गांव अजीत लाल निरहू का। ये उनकी औरत है, उनसे चलिए कुछ बातचीत हम कर लेते हैं। जी बताइए कहाँ गए हैं वो? है तो नहीं इस समय घर पे?
ये तो अपने मम्मा के यहाँ गए हैं।
मम्मा के यहाँ गए हैं।
हाँ।
अच्छा अच्छा, मम्मा के यहाँ गए हैं। कब से गए हैं वो?
हाँ तो सवेरे ही निकला है।
सवेरे निकले हैं।
हाँ खाए नहाए के तब निकला है।
अच्छा अच्छा, और तो गाना वाना गाने के लिए जाते हैं अब रोज़?
खाना को कापी किताब को लेके गए गवाह भी लगा है।
अच्छा अच्छा, कापी किताब सब लेकर जाते हैं, रोज़ जाते हैं वो?
हाँ सब लेके रोज जाता है।
अच्छा, कब निकल जाते हैं सुबह में वो?
हाँ। सुबह में ये खाए नहाए के सब जइहे संझा मुनियार हो जाए नहीं आवे।
हम्म, अच्छा अच्छा, तो जाते हैं तो कुछ कमा उमा के आते हैं कि नहीं? कुछ कमा उमा के आते हैं ना?
हाँ आवत कुछ पैसा मिला तो कुछ जमा हो जाती है खाता में।
अच्छा अच्छा, पैसा मिलता है, खाता में जमा हो जाता है।
हाँ जमा हो जाता है।
अच्छा अच्छा, और कितने बच्चे हैं आपके?
हाँ। ये तीन दो लड़का एक लड़की है।
दो लड़का एक लड़की है।
हाँ।
अच्छा, ये तो गाना वाना कब से गाते थे ये?
ये नाने के पढ़ाई जा पढ़ाई जाते हैं तब के पढ़ाई जाते हैं ना अब वो अपन गाना भी याद हो गया उनके अब गाना गावे लगे बिरहा के।
जैसे जब से शादी उदी आपकी हुई है उसके? हाँ। अच्छा अच्छा, मतलब जब पढ़ने जाते थे, अब शादी उदी नहीं हुई थी आपसे, तभी से वो गाना वाना गा रहे थे।
नहीं तब के हाँ तब के।
अच्छा, जब से जब आपकी शादी हुई तो फिर तब तो और गाना गाने लगे होंगे।
बिरहा गावत हैं कजरी गावत हैं अब तो यह अब गावे लगे हैं पाँच किलो राशन।
हम्म। अच्छा अच्छा, हाँ, पाँच किलो राशन अब जाके गाए हैं चुनाव के पहले।
गावे लगे हाँ।
हाँ, तो उस समय बताइए पाँच किलो।
मेरे खेत में साड़ परी हमके जाओ देखे खेत में गेहूँ कितना चरी है।
हाँ हाँ।
वहाँ गए ना वहाँ गुस्सा के आए दुकान में बैठे गुस्सा में वो गाय दे।
अच्छा अच्छा, सांड और सब चर गए थे खेत।
हाँ। वहाँ गेहूँ चर के बैठा दे गुस्सा मार भाग के आए
हाँ, तो उसी पे उगाए थे।
हाँ।
गुस्सा में उगाई देन चार पाँच किलो राशन।
हम्म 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 हम्म।
हाँ है।
देखिए बता रही हैं उनकी ये औरत है अजीत लाल निरहू की कि जो हाँ घर यही है ना?
हाँ ये
हाँ तो वो बता रही हैं कि भाई वो खेत में जब गए तो वो सारा जो उनका खेत का फसल था वो जानवर चर चुके थे। तो उसी गुस्से में उनके दिमाग में आया कि चलो हम गाना गाते हैं भाई योगी जी के खिलाफ कि सांड और जो छूटे हैं उसी लिए ना कि पाँच किलो राशन पे इतना गुमान।
हाँ।
हाँ।
वहाँ जो गाय राशन दे वाला मनई वो राशन दे के आओ अपने माई के राशन ले जाओ।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। हाँ।
हाँ वो राशन गाय के वही गाय दें।
अच्छा अच्छा। बाकी इनके घर की स्थिति आप देख लीजिए। अजीत लाल निरहू के तीन बच्चे हैं, दो दो बेटे हैं।
दो बेटे एक लड़की।
अच्छा दो बेटे हैं, एक बेटी है। उनका घर की स्थिति है, लेकिन इस समय वो काम पर अपने पूरी तरह से ज़ोरों से लगे हुए हैं। सुबह से निकलते हैं, शाम हो जाती है आने में उनको, रात हो जाती है। और भी स्थिति हम आपको दिखाते हैं। इनकी माता जी भी हैं, उनसे भी हम कुछ बातचीत करेंगे, क्योंकि शायद उनकी औरत से पहले आ, उनकी माता जी उनके बचपन से लेकर अब तक उनकी माता जी उनका हाल चाल जानती हैं कि वो कैसे थे और अब ये कैसे हो गए। और भी परिवार के लोग हैं, ये भी आपके घर की हैं? अच्छा अच्छा, चलिए इनसे भी कुछ बातचीत कर लेते हैं। आइए थोड़ा सा बताएंगे कुछ उनके बारे में आप। गाना होने का शौक़ उनको कब से हुआ है?
जब हम नहीं आए थे पहले से गा रहे थे।
अच्छा, जब आप यहाँ पे नहीं आई थी, आपकी शादी नहीं हुई थी, उसके पहले से ही गाना वाना गाते थे।
हम्म।
हाँ, अभी तो ज़्यादा वो फेमस हो गए हैं जब से वो गाना गाए पाँच किलो राशन वाला।
हाँ ज़्यादा फेमस हो गए।
बहुत सारे लोग आए होंगे मिलने के लिए यहाँ पे।
बहुत सारे।
कैसा लग रहा था उस समय जब लोग आते थे यहाँ मिलने के लिए?
अच्छा लगा।
अच्छा लगता था। लेकिन ये जो घर की स्थिति आप लोगों की, इसके लिए ये तो बड़ी बदहाल स्थिति आप लोगों के लिए। घर और के यहाँ के प्रधान कौन है?
वहाँ प्रधान बड़का गाँव में है।
बड़के गांव में है। आवास वावास के लिए कभी बात हुई है घर और के लिए?
आवाज़ भरे हैं अभी नहीं आया है।
अच्छा, भर दिए हैं। चलिए ठीक है भाई, प्रधान जी ने अगर आवास के लिए वो भरा है तो बाकी देख लीजिए स्थिति, इनको आवास की ज़रूरत है। अजीत लाल निरहू के ये परिवार के लोग हैं, इनको घर की ज़रूरत है, उन मिलनी चाहिए जो सरकार की तरफ से। अच्छा ये बताइए, राशन मिल रहा है कि नहीं, ये बताओ।
हमको नहीं मिलता है हमको नहीं मिलता।
हैं? कहाँ है नहीं? अच्छा, जब से राशन वाला गाना गाए तब से नहीं मिल रहा है क्या?
वो मेरा मेरा सास सास जी को मिलता है।
अच्छा, सासू को आपको मिलता है, आपके परिवार को नहीं मिलता है?
हाँ सासू जी को नहीं हमको नहीं मिलता है।
हैं? क्या बिटिया, इधर आओ, इधर आ जाओ, आ जाओ बेटी।
हमारा बेटी है।
ये देखो, ये भैया अजीत लाल निरहू की बिटिया हैं। ये बताओ पापा कब से गाना गाते हैं, बताओ, पता है? कौन गाना याद है पापा का आपको?
गाय के सुना दे पाँच
बताओ, थोड़ा सा गाना सुनाओ जो आपके पापा गाना गाते हैं, सुना दो बिट्टी,
गाय गाय सुना। पाँच रुपये जैसे पापा गाओ ऐसे गाओ।
सुनाओ ना, कोई सुनाओ, सुनाओ बिट्टी।
ऐसे लजात का है?
<laughs> शर्मा रही हो?
नहीं
बेटा कौन है आपका?
मेरा है।
अच्छा बेटा, और कौन, और कौन बच्चे हैं?
जो गावे वो नहीं बिटिया है।
हाँ हाँ, सुनाओ गाना, सुना दो जो पापा गाते हैं वो वाला गाना सुनाओ।
गाओ गाओ पाँच किलो राशन ऐसे गाँव तो कहीं ना लगा थोड़ा सा हाँ।
शर्मा रही हो? अच्छा, आप गाओगे उनका गाना जानते हो?
गाना
हैं? हाँ सुनो।
पाँच किलो राशन पे इतना गुमान, भला इतना गुमान, पाँच कुंटल साढ़ चार जनता परेशान योगी बाबा। है योगी बाबा कौने मुद्दा पे लड़ चुनाव योगी बाबा, जैसन कैला वैसन पाई गईल, जनता के चूस के अघाय गईल योगी बाबा।
देखो यही गाना था, यही गाना गाए थे ना निरहू जी, यही गाना गाए थे चुनाव के पहले जब वो वायरल हुए थे अजीत लाल निरहू जी, यही गाना गाकर। लेकिन शायद जब चुनाव फिर से योगी जी जीत गए तो फिर उनके गाने की बोल जो है वो बदल गई। अब वो अब अगर मिलते हैं हमसे या फिर मिलेंगे तो भाई उनसे हम ज़रूर वो चीज़ें सारी चीज़ें करेंगे। और उनसे फ़ोन पे भी हमारी बात हुई, अभी वो कहीं गए हुए हैं तो शायद मिलने का समय भाई उनके पास नहीं है, काफ़ी ज़्यादा बिजी लग रहे थे फ़ोन से। और हम अभी उन्हें फिर से फिर से फ़ोन करेंगे और बात करेंगे कि आखिर देखिए भाई वो मिलते हैं या नहीं मिलते हैं। चलिए एक बार उनको कॉल कर लेते हैं, देखते हैं भाई, कोशिश हमारी रहेगी कि वो मिल जाएं, क्योंकि मैं दूर से आया हुआ हूँ। हम्म। देखते हैं भैया क्या बोलते हैं वो। हेलो हेलो,
हाँ भैया।
हाँ भैया क्या कह रहे हैं आप, मिल पाएंगे?
भैया यही इसलिए कहते हैं आपको कि आप नाराज मत होइए, हम बात को समझिए, हम लोग काम से आए हैं और कुछ जरूरी मीटिंग है यहाँ पे, यहाँ से खत्म कर निकले कि इलेक्शन जाना है वहाँ पे और वहाँ से निकले के लिए खाना पीना खा के हम लोग रात
हाँ अच्छा चलिए ठीक है, कब मिल सकते हैं? आज अगर लगता है आपको आप समय नहीं दे पाएंगे।
नंबर आपके पास हो गया है, आप जब भी आइएगा तो पहले तो फोन करके तब आइएगा, क्योंकि देखिए हम लोग हमेशा भरोसे नहीं करते।
चलिए दे, देखिए भाई ये बात इनसे हुई है और ये कह रहे हैं कि हम मीटिंग में हैं। अब कि, किस चीज़ की मीटिंग चल रही है भाई, ये कई सारे लोग होंगे इनके स्टूडियो वगैरह में, जो भी होगा गाने उन्हें की रिकॉर्डिंग के लिए गए होंगे, तो इसीलिए शायद वो बिज़ी हैं। चलिए उनके माता जी भी हैं, उनसे भी कुछ बातचीत कर लेते हैं, फिर चलते हैं यहाँ से और फिर देखेंगे अगर आज उनसे मुलाकात हो जाती है तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर कोशिश करेंगे फिर कभी मिलेंगे ज़रूर अजीत लाल निरहू जी से। जी माता जी आप बैठी रहिए। ये बताइए आप उनको बचपन से कब से वो, क्योंकि बचपन से आप ही उनको जानती हैं, इसके उनकी बीबी हैं तो शादी होने के बाद ये जाने उनको, कब से वो गाने होने का उनको शौक था?
हम्म। हाँ। अरे जवन बा पढ़ाई वढ़ाई उहे छोड़न, पढ़त रहन, पढ़ाई छोड़न, एके भतीज रहन नहीं लेके अपन बिरहा कजरी सिखा देन। अब तो ई फेमस हो गए, पाँच किलो राशन पर फेमस हो गए, अपन जौन बा गावे बजावे लागे।
हम्म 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 हम्म।
हाँ।
अच्छा, कमा उमा लेते हैं कुछ उससे?
हाँ, कमात तो होबे करही।
हम्म हम्म। भाई कब खिला तो खिला तो वही रहे होंगे।
अब जे खियावे के भाई खियावत हन तीन जने बायन तीनों जने खियावत हन वो बड़ा बायन वो नहीं खियावत हन जे बायन।
अच्छा अच्छा तीन भाई हैं आपके बेटे तीन भाई हैं।
हाँ हाँ तीन भाई हैं।
अच्छा अच्छा। अजीत लाल निरहू का, का बड़े हैं कि छोटे हैं?
माझिल हैं।
अच्छा माझिल है वो।
हाँ।
और दोनों लोग क्या करते हैं?
दोनों लोग जवन बा घरे रहत हन कोनो काम धाम नाई बा।
हम्म
कमाई धमाई नाई बा अपन घरे रहत हन।
हम्म।
कतो एहर ओहर काम पाई गन त कर लेहन नहीं पाएन त अपन वैसे बैठा बायन।
अच्छा अच्छा। हम्म, तभी वो गए हैं काम से फ़ोन पे बात हुई लेकिन मिल नहीं पा रहे कह रहे हैं कि समय नहीं है।
हाँ बात अब कैसे होए जवन बा अइही तबे न होए।
हम्म
सवेरे नहान खान निकल गए हाँ।
हम्म हम्म। तो फिर शाम को आते हैं।
हाँ शाम के अइहें फिर।
हम्म हम्म। चलिए ठीक है फ़िलहाल हम हमारी कोशिश रहेगी हम कभी ना कभी अपने चैनल के माध्यम से अजीत लाल निरहू को अपने चैनल पे कभी ना कभी ज़रूर लेकर आएंगे। वही वो शख्स हैं जो पाँच किलो राशन पे पूरी तरीके से फेमस हुए थे पूरे उत्तर प्रदेश में चुनाव के वक्त में। बाकी इनकी स्थिति हमने आपको दिखा दिया और यहाँ के जो इस ग्राम प्रधान हैं उनसे हमारा रिक्वेस्ट है कि भाई इनके पास इनको आवास की ज़रूरत है। आवास मिलनी चाहिए जो भी सरकारी सुविधाएं हैं वो कोशिश करें कि भाई इनको वो सुविधाएं मिलें जो ऐसे लोग हैं जिन जो लोग पात्र हैं उस टाइप के लोग हैं जो उस श्रेणी में हैं उनको सारी सुविधाएं मिलनी चाहिए। बाकी आप लोग वीडियो देखकर कमेंट ज़रूर करिएगा और हम आपको कभी ना कभी ज़रूर अजीत लाल निरहू को अपने चैनल पे ले आएंगे। और हमारा वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें और ऐसी खबरें देखने के लिए ऐसी चीज़ों को ऐसे हम तमाम सारे टॉपिक पे वीडियो देते रहेंगे। तो उसके लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। जय हिंद।